अब नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चनल पर तो दोस्तों वेकेंसे डास चनल पर आपका श्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊं का बेरोजगारी बत्ते को लेकर कुछ नई अपडेट्स आये हैं वैसे अचानी आ रही है पेमेंड का प्रॉब्लम चल रहा है तो जिसके लिए सरकार ने एक नया आयाम चुना है उसको पेमेंड की लिसाब से पे करना है तो दोस्तों यह मेरे पास परसों की कटिंग है यानि कि आज 18 तारीक हो गई है और दो दिन पहले कि यह मेरे पास बार की ज है बिरूजगウागाबने के नहीं सरका बने के बाद ही विरुदग सपयों कि कई मामें बिरूजग्स घाँज 크게 DR- longest चेए उतिन इस में दूं आंतार की बिरूजगाई को अब बिरूजग में नहीं मिररा है यानि की काफी लोग को मिल चुका है लेकिन अब बी तक नहीं आ तो दोस्तों सबसे और सबसे सही और अच्छी बात यह है वीडियो को पूरा देखना दोस्तों पूरा समझाओंगा आपको कैसे आपको समझ में आए तो दोस्तों आप मुझे कमेंट जरू कहें हम और भी कोसिस कहेंगे अच्छी तरह के शमझाने की तो दोस्तों विबाग ने के अधिकार ने बताये कि इस महां के अंद तक नए पंजिकरत बेरोजगर को पेमेनेज के द्वारा ही बता है वो पेमेंट कर दिये ज जैसे लाखों यानि 60,000 नए पंजिकरत है विरोजगर यानि कि 60,000 कुछ आविदन के पास गए हैं जिसको विरोजगर बता आविदन के रूप में लिया गया है तो अधिकार में बताये कि इन सभी नए पंजिकरत जो भी विरोजगर है उनको खातों में जो पेमेंट है वो करना होगा जो कि आपको payment है वो आपको payment के थू मिलने वाला है यानि कि आपको वहां पर registration करना है तो वहां पर कुछ necessary details आपको मैं बता दूँ कि क्या क्या आपको आवसक है वो अगर आपने यहां पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहां पर लिखना है pay manager लिखते ही दोस्तों आपके सामने एक नया interface open हो जाएगा जिसमें आपको एक नई website दी जाएगी यानि paymanager.raj.nic.in यह इसकी main websites है इसके उपर आपको क्लिक करना है जैसे ही दोस्तों आप इसको क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया interface है वो open हो जाता है तो simply आपको कुछ नहीं करना है ऐसा आपके पास एक login पेज आ जाएगा उसके नीचे आपको एक bank registration का option दिख जाएगा इसके उपर आपको क्लिक करना है दोस्तों इसके उपर आपको क्लिक करने के बाद आपको पूरी detail नहीं दिखा दूँ यह इस तरह का form open हो जाएगा इसको जूम करके दिखा देता हूं मैं आपको कि इस प्रकार से आपको एक registration का page open हो जाएगा जहां पर आपको करना होगा registration दोस्तों फर्स्ट में आपको अपना नाम आपका last name आपको कौन सा username रखना है वो आपका bank है या टेजरी है वो आपको यहाँ पर fill up करना है टेजरी bank का नाम लिख देना है सब टेजरी यानि कि आपको तैसिल का नाम लिख देना है यहाँ पर address यहाँ पर email address email address के बाद आपको mobile number आपके office कौन सा लगता है वो office और आपको next time open करने के लिए आप पे दो password देने होंगे उसके बाद आपको verified contact पे आपको verified कर देना है उसके बाद दोस्तों आपको एक username ऐसा लेना है username यहाँ पर type करके आपको यहाँ पर check availability पर क्लिक करना है जिससे क्या होता कि जो भी आपका username रहना चाहिए वो यहाँ पर आपको verified कर देगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही यही मैं जानकर थी दोस्तों कि आपको यहाँ पर registration करना होगा registration के बाद ही आपको payment मिलना शुरू हो जाएगा तो जो भी नहीं बनते हैं जिनका अभी तक registration नहीं हुआ है तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपका time बाइस्ट ना हो कुछ गलत कमेट ना करें दोस्तों यह आपके फाइदे के लिए ही मैंने बनाए है अगर आपको कुछ problem हो तो मैं अपना नमबर बताता हूँ आपको 7976-160500 एक बार मैं दोबारा बोलता हूँ 7976-160500 पर आप मुझ बताने वाला हूँ 7976-160500 सुर्यावनसी नाम से मेरा नाम है तो आप मुझे कमेट जरूर करें दोस्तों आप रहास्तान के जोन से भी जिले से हैं मैं आपकी हल्प जरूर कहूंगा दोस्तों मैं पूरी कोशिदी कहूंगा आपको support करने के लिए आपके बेरियोज गई भत सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए वीडियो पसंदे तो दोस्तों लाइक जरू करना और ऐसे वीडियो के लिए आप हमें से जरू करें थैंक्यू दोस्तों वाचिंग फॉर दिस वीडियो थैंक्यू स माच्च अजय को अजय को माच्च